और वहीं shimla से अगली खबर, जहाँ समरहिल में लैंडस्लाइड का कहर, चार दिनों से बचाव और तलाश अभियान जारी है। अब तक चौदह शव यहाँ से बरामद हो चुके हैं। नाले में एक और शव मिला है। यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर पीएल शर्मा के रूप में पहचान हुई लापता लोगों के लिए सर्च ऑपरेशन जारी है। ये बड़ी खबर आपको हम बता रहे हैं। चार दिनों से यहाँ पर राहत और बचाव कार्य जारी, अब तक चौदह शव बरामद हो चुके हैं। तो नाले में एक और शव मिला है। ये बड़ी खबर आपको हम बता रहे हैं। नाले में एक और शव मिला, यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर पीएल शर्मा के रूप में पहचान उनकी हुई है। और ग्राउंड जीरो पर हमारे shimla से ब्यूरो प्रदीप ठाकुर बने हुए हैं, तो चलिए सीधा प्रदीप के पास आपको लिए चलते हैं। प्रदीप, इस समय सबसे पहले जो मौजूदा तस्वीर है वो आपसे हम जानना चाहेंगे।
आ, बिल्कुल दीपशिखा, देखिए इस वक्त हम ग्राउंड जीरो पर हैं और सर्च ऑपरेशन शिव मंदिर जो शिवबावड़ी है वहाँ पर जो लैंडस्लाइड हुआ था उसमें अब तक चौदह लोगों के शव जो है वो निकाले गए हैं। आज सुबह एक शव जो है वो निकाला गया और एनडीआरएफ की टीम लगातार सर्च ऑपरेशन यहाँ पर चलाए हुए हैं। तस्वीरें आपको पहले दिखाएंगे कि आखिरकार ये जो हादसा हुआ है, ये जो भयानक लैंडस्लाइड हुआ है, उसकी शुरुआत कहाँ से हुई थी, वो तस्वीरें आपको पहले दिखाएंगे। ठीक ऊपर आप ये तस्वीर देख रहे हैं, ये एडवांस स्टडी का बिल्कुल कॉर्नर है और यहाँ से लैंडस्लाइड शुरू हुआ था। बिल्कुल इसी जगह से जो तस्वीरें आप सामने देख रहे हैं। हालांकि अब तिरपालें ऊपर लगा दी गई हैं ताकि अगर बारिश भी हो तो जो पानी है वो ज़मीन में ना रिसे, इस वजह से ये तिरपालें यहाँ पर लगाई गई है। लेकिन जो उस दिन लैंडस्लाइड हुआ था उसकी शुरुआत इसी जगह से हुई थी और जो मौसम विज्ञान केंद्र के भी जो वैज्ञानिक है उनका कहना है कि भारी बारिश उस दिन हुई है और इस वजह से यहाँ पर जो सॉइल इरोजन है वो हुआ। इस वजह से ये मिट्टी जो है एक तरह से हम कह सकते हैं कि मलबा वो यहाँ से नीचे की तरफ जाता रहा। और तस्वीरें आप देख सकते हैं कि बड़े-बड़े पेड़ जो हैं इस वक्त भी यहाँ लंबे पड़े हुए हैं, क्योंकि जब ये पेड़ जो है जड़ समेत उखड़ गए तो कहीं ना कहीं ये पूरा जो इरोजन होता रहा यहाँ से, तो एक बड़ा मलबे का एक हम कह सकते हैं कि ढेर लग गया। और उसके बाद से ठीक नीचे आप एक ट्रैक देख रहे हैं, ये shimla कालका ट्रैक है, हवा में झूलता हुआ इस वक्त दिखाई दे रहा है और यहाँ पर कुछ पेड़ गिरे हुए हैं, लंबे पड़े हुए हैं। तो संभवतः यहाँ पर एक डक लग गया होगा जब ये सारा सारी मिट्टी एक जगह इकट्ठी हुई और उसके बाद जब ये डक टूटा तो सीधा मंदिर पर जा गिरा। तो ये ग्राउंड जीरो से ये तस्वीरें हैं कि किस तरह से यहाँ एडवांस स्टडीज के ये कॉर्नर से ये इरोजन शुरू हुआ, मिट्टी जो है मलबा यहाँ से तेज बारिश की वजह से जब यहाँ से आगे को चलना शुरू हुआ धीरे धीरे, तो उसके बाद उसने एक बड़े से बाढ़ जैसी शक्ल ले ली। हालांकि इसको लेकर यह भी कहा जा रहा है कि बादल फटा है, लेकिन जो मौसम विज्ञान केंद्र के लोग हैं उनका कहना है कि बादल फटने जैसी अभी हमें उसके इस तरह के संकेत नहीं मिल रहे हैं। ये भारी बारिश थी और उस वजह से ये सारा का सारा जो आपदा है यहाँ पर आई। और उस दौरान क्योंकि सुबह सा, सात साढ़े सात बजे के समय बताया जा रहा है जिस वक्त बहुत तेज़ बारिश यहाँ पर shimla में हो रही थी और क्षेत्रों में भी हो रही थी और उसकी वजह से ये सारे पेड़ भी उखड़ गए और ये मिट्टी अपने साथ गाद लेकर जब ये पूरा का पूरा मलबा जो बाढ़ जैसी शक्ल हम कह सकते हैं कि वो बनाकर आगे बढ़े तो उसने अचानक से जो मंदिर है उसके ऊपर जब ये सारा लैंडस्लाइड हुआ तो उस चपेट में वहाँ पर जो पूजा कर रहे थे, आरती कर रहे थे लोग, वो उस चपेट में आए और अब सर्च ऑपरेशन हालांकि वहाँ पर चला हुआ है और चौदह लोगों के शव जो है वो निकाल लिए गए हैं और अभी भी यहाँ पर शव जो है वो हो सकते हैं सात लोगों के, ये बताया जा रहा है। एनडीआरएफ की टीमें मौके पर इस वक्त मौजूद हैं, लेकिन इस क्षेत्र के अब जो इस shimla में इस तरह की घटनाएं हुई है तो कहीं ना कहीं हम कह सकते हैं कि अब यहाँ पर एक ऐसे सर्वे करने की ज़रूरत है कि कहीं ऐसे स्थान और भी ना हो, क्योंकि ये जो मिट्टी है वो दिख रही है कि उपजाऊ मिट्टी है, फर्जाइल मिट्टी है और इस वजह से हल्की होती है। जब तेज़ बारिश होती है तो ये मिट्टी पानी के साथ बहना शुरू कर लेती है, क्योंकि यहाँ पर हार्ड रॉक वैसे shimla में बहुत कम है, लेकिन जहाँ पर एडवांस स्टडी है उसको हमेशा हार्ड रॉक के तौर पर जाना जाता है कि वहाँ पर कभी लैंडस्लाइड की घटनाएं नहीं हो सकती थी। और जब ब्रिटिश काल था उस वक्त भी यहाँ का जब यहाँ पर जो घर बनाए गए हैं उसको पूरे सर्वे करके उन घरों को बनाया गया था ताकि कोई लैंडस्लाइड ना हो, कोई पेड़ ना गिरे, कोई जानी नुकसान ना हो, इस तरह की चीज़ें उस वक्त की गई थी। लेकिन अब ये जो घटना घटी है वो कहीं ना कहीं इतना जोर बताती है कि ये जो पर्यावरणीय असंतुलन हो गया है उसके कहीं ना कहीं दुष्परिणाम हैं और उसको लेकर अब सर्वे करने की ज़रूरत है। हालांकि आज हमने मौसम विज्ञान केंद्र के निदेशक जो सुरेंद्र पॉल हैं उनसे बातचीत की, उन्होंने कहा कि हम भी मौके पर जाएंगे और देखेंगे कि वास्तविकता क्या रही है इस जगह में जो इतना भयानक लैंडस्लाइड हुआ है। बारिश ना केवल इस स्थान पर हुई बल्कि और स्थानों पर भी बारिश बहुत ज़्यादा उस दिन हुई है। तेरह तारीख की रात और चौदह तारीख की सुबह उस दिन बहुत तेज़ बारिश कई स्थानों पर हुई है। रात के एक बजे से लेकर सुबह के सात से आठ बजे तक का जो एक समय था उसमें बहुत ज़्यादा बारिश रिकॉर्ड की गई है, ऐसा मौसम विज्ञान केंद्र का भी मानना है।
जी।
तो कुल मिलाकर ये कह सकते हैं कि एक बड़ा हादसा हुआ है, दुखद हादसा यहाँ पर हुआ है और इसके साथ साथ अब जो खतरा बना है यहाँ पर कई जगह पर दरारें पड़ गई हैं, कई जगह पर मकानों को खतरा पैदा हो गया है। आपने कृष्णा नगर में भी देखा कि वहाँ पर मकान ढह गए और ऐसी घटनाएं shimla में और भी हो सकती हैं। तो कहीं ना कहीं अब सचेत रहने की भी ज़रूरत है, क्योंकि जिस तरह का मौसम है वो भूस्खलन के लिए उपयुक्त होता है, तो ऐसे में नुकसान ज़्यादा हो सकता है। तो बहरहाल अब आम लोगों को भी अलर्ट रहना होगा और इसके साथ साथ जो इस तरह की घटनाएं अब हो रही है उसको लेकर भी अब नीति निर्धारकों को भी बड़ी गंभीरता से सोचना होगा।
बिल्कुल प्रदीप, साथ ही इसी के साथ देखिए दो अलग वजहें हैं जिन पर वैज्ञानिक पिछले काफी समय से शोध कर रहे हैं।
जी दीपशिखा।
हिमाचल प्रदेश के जो पहाड़ हैं वो हिमालय के किसी बच्चे की तरह हैं जो कि हर साल एक सेंटीमीटर बढ़ता है। अब ऐसे में जो स्थिति है, जो स्थिति पर घर बने हैं या जिस स्थिति पर कोई भी निर्माण हुआ है, जाहिर तौर पर उन पर भी एक ढांचागत बदलाव होता है। वहीं दूसरी तरफ अगर बात सोलन और shimla की करें तो चिकनी मिट्टी और डंप किए जाने वाले डंगे को लेकर जो सामग्री होती है उसे डंप किया जाता है, या तो वो सड़क के अंदर डंप किया जाता है या फिर सड़क के बाहर की तरफ डंप किया जाता है। बारिश के समय ये चिकनी मिट्टी फूल जाती है, एक बड़ा वजह क्या इसे भी हम मान सकते हैं, एक बड़ी वजह?
बिल्कुल देखिए, युवा पहाड़ माने जाते हैं हिमालय को और हिमाचल प्रदेश के भी पहाड़ हैं, युवा पहाड़ हैं। तो ऐसे में यहाँ पर जो चट्टानें खिसकने की बातें हैं या फिर जो लैंडस्लाइड होती है, ये घटनाएँ हैं, बाकी भी डंगे धंसने की घटनाएँ हैं, लाशें गिरते हैं, तो ये तमाम चीज़ें यहाँ पर होती हैं जब भी तेज़ बारिश होती है। और अमूमन देखा जाता है जो मानसून सीज़न होता है वो हमेशा बड़ी परेशानी लेकर हिमाचल के लिए आता है। जब बारिश होती है और यही मिट्टी बाद में एक बड़े बाढ़ का शक्ल लेकर तबाही कर देती है और दलदल जैसी बाढ़ आ जाती है। आपने पूर्व में भी तस्वीरों में इस बात तरह की दृश्य जो है वो देखे हैं कि किस तरह से उसमें मिट्टी भी आ जाती है, पत्थर भी आ जाते हैं, पेड़ भी साथ में आ जाते हैं, वो ज़्यादा तबाही मचाते हैं। तो कहीं ना कहीं जो चीज़ें ये चीज़ें हैं इसके पीछे पर्यावरण से जुड़ी भी चीज़ें हैं। हालांकि इस बार ज़रूर तर्क दिया जा रहा है कि पचास साल बाद इस तरह की बारिश हुई है तो इस, इसी वजह से इस तरह का नुकसान हुआ है। लेकिन कुछ इंसानी गलतियाँ भी हैं। कई जगह ऐसे घर बना दिए जाते हैं जिसका स्टेटा लूज होता है, हल्की मिट्टी वहाँ पर होती है और वो थोड़ी सी बारिश में डंगा धंस जाता है तो पूरा घर जो है खतरे की खतरे में आ जाता है। ये तस्वीरें हिमाचल में अमूमन देखने को मिलती है और इस चीज़ से बचने की भी अब ज़रूरत है कि अब जो मजबूत स्टेटा जहाँ पर है, जहाँ पर फाउंडेशन अच्छी से हो, वहीं वहीं पर घर बनाया जाना चाहिए। इसको लेकर एक ठोस पॉलिसी भी होनी चाहिए। shimla को लेकर ही हमेशा जिक्र करते हैं कि जब इसको बसाया बसाया गया था तो पैंतीस से चालीस हज़ार लोगों के लिए इसको बसाया गया था। अब इसकी संख्या चार से पाँच लाख लोग यहाँ पर रह रहे हैं। तो कहीं ना कहीं बोझ जो है वो यहाँ के यहाँ की जो ज़मीन है उसके ऊपर बोझ पड़ रहा है और लोग घर बना देते हैं और एक छोटा सा डंगा लगा देते हैं, लेकिन जब इस तरह की आपदाएं आती हैं तो पर परेशानी होती है। तो ये चीज़ें अब सबको सोचनी होगी। इसके साथ साथ हमने देखा जैसे सोलन से shimla का जो नेशनल हाईवे है, परवाणु से shimla तक का, उसमें फोर लेनिंग का काम भी हुआ है। अब सवाल भी उठ रहे हैं कि वहाँ पर जो मिट्टी डंप की गई वो सड़क के किनारे डंप की गई और जो कटिंग हुई वो वर्टिकल कटिंग हुई, नाइन्टी डिग्री में बिल्कुल सीधी कटिंग हुई और इस बारिश ने वहाँ पर तबाही मचा दी और सड़क जो है कई दिनों से अवरुद्ध चल रही है। अभी भी हल्के वाहनों के लिए कभी शुरू हो जाती है, कभी बंद हो जाती है, ऐसी स्थिति वहाँ पर बनी है। तो कहीं ना कहीं जब इस तरह के विकास ज़रूरी है, जब ऐसे डेवलपमेंट वर्क्स होने हैं, विकास से जुड़े काम होने हैं, उसमें वैज्ञानिक तरीके से जो है वो सड़कों की कटिंग हो, घर वैज्ञानिक तरीके से बने, इसको लेकर ज़रूर अब हिमाचल प्रदेश को कम से कम गंभीरता से सोचना होगा ताकि भविष्य में ज़्यादा नुकसान इस तरह से ना उठाना पड़े। क्योंकि इस बार भी हम देख रहे हैं यहाँ पर अप्रत्याशित नुकसान हुआ है। मुख्यमंत्री खुद कह रहे हैं दस हजार करोड़ रुपए का नुकसान हुआ है और इसमें कोई दो राय नहीं है। इंफ्रास्ट्रक्चर को हिमाचल में सबसे ज़्यादा नुकसान इस बार की बारिश में हुआ है। हालांकि जानी नुकसान भी बहुत ज़्यादा हुआ है, प्रदेश में सबसे ज़्यादा जानी नुकसान अगर कहीं हुआ है तो shimla में हुआ है। तो ये तमाम चीज़ें हैं, अब, अब इन घटनाओं से सबक लेने की भी ज़रूरत है। जी दीपिका।
बिल्कुल, इन घटनाओं से कहीं ना कहीं सबक लेने की जरूरत है। प्रदीप, इसी के साथ ये भी आपसे हम जानना चाहेंगे, क्योंकि जिस तरीके से कहा यह जाता है कि shimla ओवर कैपेसिटी यहाँ पर बसा हुआ है, तो क्या आगे सरकार की ओर से कुछ इसको लेकर नीतिगत फैसले लिए जा सकते हैं? क्योंकि मांग इसकी लंबे समय से हो रही है और अगर इस मांग को नहीं माना गया तो इसका एक आंशिक नतीजा हमने यहाँ पर देखा है।
आ, बिल्कुल देखिए, इस पर ज़रूर गंभीरता से सोचने की ज़रूरत है और समय समय पर लोगों के भी सुझाव आते रहे हैं। हालांकि मुख्यमंत्री ने कहा है कि हमने एक आठ सौ करोड़ रुपए की योजना बना रहे हैं, पूरे प्रदेश में प्राकृतिक आपदा से नुकसान कम किया जा सके उसके लिए कैसे हमने आगे बढ़ना है, इसको लेकर एक विस्तृत रिपोर्ट तैयार की जानी है। तो ये मुख्यमंत्री की तरफ से जरूर कहा गया है। लेकिन अब shimla को ज़्यादा सोचना होगा कि ये स्टेट कैपिटल भी है, उसके साथ साथ हिल स्टेशन भी है, तो इसकी जो एक गंभीरता है, जो इसका एक जो shimla की एक पहचान है वो भी बनी रहनी चाहिए। लेकिन प्रकृति जिस तरह से यहाँ पर अब खेल कर रही है वो कम हो, इसको लेकर अब काम करने की जरूरत है। हालांकि पहले कुछ चर्चाएं भी हुई, कोशिशें भी हुई कि shimla शहर को अब उसको उसका एक्सपेंशन करना चाहिए। जाठिया देवी में जो है सैटेलाइट टाउन का जिक्र तक हुआ कि वहाँ पर एक नई टाउनशिप डेवलप की जाए ताकि कुछ लोग वहाँ पर एडजस्ट किए जा सकें इस ऐसे भीड़ से। और अब ये भी चर्चा रही कि जो shimla में डायरेक्टरेट हैं उन निदेशालयों को वहाँ से हटा दिया जाए, उनको शहर से बाहर निकाला जाए ताकि यहाँ पर प्रेशर कम हो। ये कोशिशें हुई हैं, लेकिन अब देखना यह है कि ये ज़मीनी ज़मीन पर कब उतरती हैं ये तमाम चीज़ें, और इनको ज़मीन पर समय रहते उतारना चाहिए।
जी।
हम देख रहे हैं shimla के कई क्षेत्र ऐसे हैं, आप संजौली की बात कीजिए, समित्री की बात कीजिए, वहाँ पर ऐसे घर बन गए हैं, कंक्रीट का जंगल जैसा बन गया है और ऐसे में कहीं ना कहीं ये चीज़ें भविष्य के लिए एक खतरे की घंटी हो सकती है। तो समय रहते इन चीज़ों पर काम करने की ज़रूरत है।
बिल्कुल, यहाँ पर नजर आ रही है प्रदीप, समय रहते अगर इन पर काम नहीं किया गया तो आने वाले समय में और भी ज्यादा नुकसान हो सकता है।
हालांकि एक तरफ जो विकास होना है वो निश्चित तौर पर।
अभी तो गनीमत है कि भूकंप जैसे खतरे से कहीं ना कहीं हिमाचल प्रदेश फिलहाल दूर है, लेकिन अगर ऐसी भी कोई आपदा आती है तो हम जानते हैं shimla का क्या हाल होगा। बहुत बहुत शुक्रिया प्रदीप तमाम जानकारी को दर्शकों तक पहुंचाने के लिए।